हलो फ्रेंड्स मेरा किश्टोनी सेंटर फॉर एलक्टरिक गवर्नेंज जैपूर से दोस्तों आज के लेक्चर नंबर 25 में हम बात करेंगे फ्लिट कमांड की यह किस तरह से यूज होता है कहां पर यूज होता है इसके क्या-क्या बेनेफिट्स हैं क्या-क्या सब आप्शन है यह सारी चीजे हम discuss करने वाले है तो देखते हैं flit कमांड round and flits the edges of objects तो आप किसी भी object के जो corner हैं वो अगर round करना चाहते हैं तो आप flit कमांड का use ले सकते हैं If it connects two object with an arc that is tangent to the object and has a specified radius तो किस तरह से करेंगे जो दो tangents होंगे उनको मिलाते हुए एक circle denote करते हैं तो उस according किस तरह से उस चीज़ को हम कर पाएंगे वो चीज़ हम देखते हैं तो दोस्तो जैसे कि यह object आपको first object दिखाई दे रहा है इसमें जो shape आपको दिखाई दे रही है यह है first selected object यानि यह line जो है वो first selected object है second यह वाला selected object है second selected object and third जो हमारे पास result मिलेगा वो कुछ इस तरह से हो जाएगा इन दोनों के tangent एक round shape आपके पास मिल जाएगी तो इस तरह से हम किसी भी object को flip बना सकते हैं तो flip इस तरह से आपका जो भी shape है अभी तक आप वो tangent tangent radius वाला circle लेके और उसके बाद object को trim करके यह shape बनाते हैं लेकिन आप direct आप इसे flip के द्वारा बना सकते हैं अब आगे दिखते हैं दोस्तों इसमें और क्या क्या होता है an inside corner is called a flip जो inside corner है वो flip कहलाते है and an outside corner is called a round you can create both using the flip command तो दोनों ही चीज़े अंदर और बाहर दोनों ही तरह से आप उसको use कर सकते हैं आप इसको कहां कहां पर use ले सकते हैं वो हम देखते हैं कि यह कहां कहां पर use होता है you can flip कहां कहां पर कर सकते हैं arcs पर, circles पर, ellipse and elliptical arcs पर, lines पर, polylines पर, splines पर, x line यानि construction lines पर इसके अलावा हम आते हैं 3D solids 3D solids पर भी आप इसको apply कर सकते हैं यानि जो भी चीच पर चाहें आप उस चीच को round बना सकते हैं यानि corner को round बना सकते हैं फिर आगे देखते हैं यानि यदि कोई apply line आपके पास है तो उसको आपको directly उसके सभी corners को आपको round बनाना है तो एक single command के द्वारा आप उसको सभी corners को round बना सकते हैं तो यह किस तरह से होता है वो हम देख लेते हैं जैसे आपके पास दो line दी हुई है माल लिजे two lines before flit flit होने से पहले यह कुछ line इस तरह से दिखाए दे रही है two lines flitted with zero radius अगर आप zero radius लेके बनाते हैं तो वो कुछ इस तरह से बन जाएंगी यह चीज आपकी बन जाएगी two lines with flitted with radius अगर radius के द्वारा देंगे तो वो round कुछ इस तरह से हो जाएंगी two line जिसमें radius आप खुद given देंगे वह उसको खुद देंगे कितना radius होना चाहिए तो यह flit command किस तरह से use होगा अब हम वो देख लेते हैं flit command के लिए f enter सबसे पहले आपको करना होगा f enter इसका short command है,flit देने के बाद f enter than r enter for radius उसकी बाद आपको radius की value उसको देनी होगी तो जो भी आपकी radius value है जो आपको given है वो आप type करिए, Center करिए उसकी बाद है specifire radius value, जो भी आप radius value देना चाहते हैं जो भी आपको given है वो radius value देजिए और enter करिए फिर आपको select first object यानि पहले object को click करना है और उसके बाद second object को click करना है तो जैसे ही आप second object को click करते हैं वो object create हो जाएगा यानि वो flip हो जाएगा और उसके बाद आप command से बाहर भी निकल आएगे यदि आपको दुबारा से और किसी corner को करना है तो वापस enter करिए लेकिन अगर same radius है तो आपको आप radius यानि r enter करने की जरूरत नहीं है केवल दो object को select करिए यानि अगर आपकी radius change नहीं हो रही है तो same उसी चीज़ को repeat करते जाने के लिए आप enter command को use लीजे यानि enter enter करते जाएए वो object बनता चला जाएगा इस तरह से करके आप उस चीज़ को use कर सकते हैं इसके बाद आते हैं इसके sub options के बारे में इसके sub option क्या-क्या होते हैं और किस-किस तरह से use लेंगे वो हम देख लेते हैं तो जैसा कि आपने chamfer command में देखा था same उसी तरह के कुछ option है यहां पे sub option उनको कैसे use लेना है वो चीज में आपको बढ़ लेता हूँ sub option पहला होता है undo, undo वो ही है एक step पीछे जाने के लिए यानि recently जो भी आपने work किया है यानि जो भी आपने recently flit किया है उस चीज को वो deactivate कर देगा यानि एक step पीछे चला जाएगा then poiline जैसा कि आपने उपर अभी देखा था कि हम एक ही command के द्वारा सभी corners को किस तरह से flit कर सकते हैं तो वो poiline से यानि कोई जुडा हुआ object है यानि single selectable object है तो आप उसे poiline command को use लेते हुए सभी corners को flit कर सकते हैं कैसे करेंगे f enter r enter specify radius value radius value देने के बाद आप p enter करिए poiline के लिए और select कर दीजे poiline को तो उसके सभी corners जितने भी होंगे वहां पर वो poiline flit में convert हो जाएगी यानि वो corner round हो जाएगे तो इस तरह से करके पूरा poiline एक साथ round में convert हो जाएगा corners उसके radius आपने देखी लिया है किस तरह से आप उसे दे सकते हैं उसके बाद आता है trim, trim mode वो ही है अगर आपको किसी corner को flit तो करना है लेकिन उसका corner भी रखना है तो उसके लिए आप trim command यूज लेजिए no trim और trim दो mode होते हैं तो जो भी आप आप को उसमें से on रखना है वो आप on रखिए उसके बाद आगे चलते हैं multiple multiple यानि आप ने देखा जैसा कि आपने पहले किया है flit आपने command लिया और second object को select करते ही आप command से बाहर आ जाते हैं यदि आपको multiple corners को एक साथ flit करना है तो उसके लिए आपको multiple use लेना होगा बार-बार आप बाहर नहीं निकलेंगे m enter करते ही आप दो object को click करते जाएए वो round होते चले जाएंगे जब तक आप escape नहीं करते हैं तब तक वो flit होते चले जाएंगे इसके लिए और कुछ भी नहीं करना केवल आपको multiple use करना है तो इस तरह से इस पूरे sub option को use करते हुए आप flit को अच्छे से use कीजिए यह बहुत beneficial है आपके लिए और जो आप अभी tangent tangent radius से circle बनाके और उसके बार trim करके use ले रहे थे वो सारी की चीज़े आपको करने की जरूरत नहीं पड़ेगी आप डाइरेक्ट ही इस तरीके से आपने दो टैंजेंट लाइन को एक flitted या rounded shape बना सकते हैं तो इसको अच्छे से use कीजिए ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस कीजिए ताकि अच्छे से समझ में आया आपको तो दोस्तों आज किस लेक्चर में इतना ही थैंक्यू